Hello friends, Radhe Radhe आप सभी को। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं पनीर की पनीर की बहुत अच्छी सी सिंपल और जल्दी से बनने वाली रेसिपी। तो उसके लिए हमें प्याज को छोटे-छोटे भागों में कट कर लेना है। साथ ही हम टमाटर को पीस लें। एक तरफ हम मस्टर्ड ऑयल डाल के उसमें जीरा और हींग डाल के रख देते हैं। साथ ही हम प्याज भी ऐड कर लेते हैं। प्याज ऐड करने के बाद हम थोड़ा सा भून लें। दूसरी तरफ मैंने स्प्राउट को स्टीम होने के लिए रख देती हूँ कुकर में। तो बस मैंने इसमें डाल के रख दिया है। प्याज थोड़ा अच्छे से भून जाए तो उसमें आप इसमें कॉर्न्स भी ऐड कर लो। कॉर्न्स आपकी मर्ज़ी है, आप इसमें बॉईल करो या ऐसे ही ऐड करो। तो एक चम्मच बेसन डाल के इसको अच्छे से भूनें। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें टमाटर प्यूरी जो आपने बनाई थी वो भी ऐड करें। बस थोड़ी देर भूनने के बाद इसको स्टीम होने के लिए थोड़ी देर रखें। होने के बाद इसको थोड़े ढक्कन हटा के आप इसको देखिए, मसाला लग तो नहीं रहा है। तो जो भी मसाले मैंने ऐड करे आप उसमें डालो और डालने के बाद इसे भून ले। थोड़ा सा पानी ऐड करो, पानी इसलिए कि ये मसाला ना लगे। कसूरी मेथी आप डाल सकते हो, ये मैंने डाली, बाकी आपकी मर्ज़ी है। तो बस पनीर ऐड कर लो। पनीर ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर लो फ्लेम पे छोड़ दो। छोड़ने के बाद ये अच्छे से तेल छोड़ जाए, गरम मसाला और धनिया पाउडर से इसको गार्निश कर करो। बस बहुत झटपट से बन जाती है पनीर की भुर्जी। दूसरी तरफ मैंने जो स्प्राउट रखे थे वो हो चुके हैं। साथ ही मैंने मूंग छिलका वाली पुलाव बनाई थी, तो वो भी रेडी करने के लिए रख दिए मैंने। तो ये थोड़ी सी वेजेस थी जो मैंने कट करके रखी थी, जो आप देख सकते हो। स्प्राउट के लिए पनीर ऐड करो आप इसमें, आप अपनी जो भी पसंद की है वो सब्जी ऐड कर सकते हो, धनिया, नींबू वगैरह। तो मैंने ये सारा कुछ डाला है, आप देख सकते हो। तो काफ़ी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी है। तो तैयार है हमारी चाट। थोड़ा सा क्लीन करने के बाद हम अपना टिफ़िन रेडी करते हैं। तो बहुत पनीर की ये सब्ज़ी बहुत ही झटपट से बन जाती है। साथ ही मैंने सत्तू का ड्रिंक बनाया है, जो आज गर्मियों के टाइम में बहुत हेल्दी है, बहुत आसानी से बन जाता है। सो मैंने बनाया है। तो फर्स्ट टाइम मैं बोल के वीडियो बना रही हूँ फ्रेंड्स, तो अगर कुछ <laughs> मिस्टेक या कुछ गलती हुई है तो ज़रूर बताना। तो यूनी रैप में मैंने रोटी रैप करी है, तो ये काफ़ी अच्छा है यूनी रैप, तो इसमें गर्म रहती है। तो आप देख सकते हो मेरा लंच बन के रेडी है। प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना my YouTube channel. Please comment करना, मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपके कमेंट के रिप्लाई करूँगी जितना हो सके। तो ये भी बताना आप कहाँ से हो, कहाँ से, किस स्टेट से आप मुझसे मैसेज कर रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। प्लीज़ दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना and subscribe. Okay friends, bye.